Hi friends, welcome back to my channel Maa Beti easy recipe में। फ्रेंड्स आपका स्वागत है। तो की रेसिपी मैं बच्चों के लंच के लिए लेकर आई हूँ और चाहें तो आप इसे ब्रेकफास्ट में भी बनाकर खा सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करती हूँ मैं। तो मैंने ले लिया है यहाँ पर गहरा बर्तन ले लेंगे और फिर ये हमारा है एक कटोरी बेसन। फिर मैं बारीक काट कर यहाँ पर प्याज को डाल दूँगी। आप फिर एक टमाटर मैं ली हूँ यहाँ पर बारीक कटा हुआ। फिर मैं इसमें डालूँगी कद्दूकस किया हुआ लौकी। थोड़ा सा हमारा लौकी आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैंने कद्दूकस कर लिया था। फिर मैं इस बेसन में मैं डाल दूँगी। बहुत ही हेल्दी हो जाएगा, जो बच्चा लौकी नहीं खाता होगा इस तरह से भी हमारा बच्चा खा लेगा लौकी। आज की रेसिपी बहुत ही हेल्दी होने वाली है। तो ये हमारा दो उबला हुआ आलू है। आप चाहें तो इसे बारीक मैश करके भी डाल सकती हैं या ऐसे पतले वाले कद्दूकस से कद्दूकस कर भी सकती हैं। तो देखिए मैं कद्दूकस कर रही हूँ। तो एक आलू को मैंने कद्दूकस कर लिया है। फिर चलिए दूसरे तरफ मैं चलती हूँ। फिर एक और आलू भी मैं कद्दूकस कर लेती हूँ इसमें। तो इस आलू को सिर्फ मैं आधा कद्दूकस करूँगी फ्रेंड्स, शायद मुझे लग रहा है ज़्यादा आलू हो जाएगा। अगर ज़्यादा आलू होगा तो फिर चीला बनाते समय में दिक्कत होगी। तो एक और आधा आलू मैंने इसमें कद्दूकस कर लिया है। बड़े साइज़ का आलू था हमारा। फिर मैं यहाँ पर डालूँगी एक हरी मिर्च कटा हुआ। बच्चों के लंच के लिए बना रही हूँ इसीलिए सिर्फ एक मिर्च डाल रही हूँ। अगर बड़ों के लिए बनाना होता है आप इसमें और भी मिर्च ऐड कर लीजिएगा। तो फिर मैं इसमें डालती हूँ भुना हुआ जीरा पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, थोड़ा सा हल्दी पाउडर। फिर इसे हम चम्मच की सहायता से थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे हल्का सा। फिर पानी डाल के इसका घोल तैयार करना है। तो यहाँ पर मैं एक कप पानी ली हूँ, पानी को मैं डाल दूँगी। फिर इसका घोल तैयार करना है फ्रेंड्स, चम्मच की सहायता से इसे मिलाइएगा अच्छे से। तो बचा हुआ पानी भी मैं ऐड कर लूँगी। तो देखिए हमारा कितना थिक हुआ है, इतना हमें थिक नहीं चाहिए, अभी हमें और भी पानी की ज़रूरत है। तो आधी कप और मैं इसमें पानी ऐड कर रही हूँ। तो हमें पतला घोल ही चाहिए, बहुत पतला नहीं, मैं दिखा रही हूँ। यहाँ इसी तरह से हमें घोल बनाना है। फिर मैं डालूँगी यहाँ पर बारीक कटा हुआ धनिया। घोल तैयार करने के बाद ही आप धनिया की पत्ती डालिएगा, इसलिए कि इसका जो फ्लेवर है चीला में आएगा। तो पाँच मिनट के लिए मैं इसे ढक के रख देती हूँ।
तो देखिए पाँच मिनट हमारा हो गया है। फिर चलिए मैं एक पैन ले लेती हूँ। आप चाहें तो इसे लोहे वाली तवा पर भी बना सकती हैं। तो पैन में मैं देसी घी लगा लूँगी। देसी घी से ये होता है कि बच्चों के लिए हमारे लंच हेल्दी रहेगा। आप चाहें तो सरसों तेल में भी बना सकती हैं या रिफाइंड ऑयल में। फिर बैटर को मैं पैन में डाल दूँगी। फ्रेंड्स, आप बड़े छोटे के हिसाब से अपना बैटर डालिएगा। तो फिर चम्मच की मदद से मैं चारों तरफ़ से गोल में मैं इसे फैला लूँगी। आप देख सकते हैं। गैस को मीडियम फ्लेम पर रखिएगा। फिर फ्रेंड्स, मैं इसे आधा मिनट के लिए सिर्फ़ मैं ढकूँगी। बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाता है। फिर आधा मिनट हो गया, मैं खोल के दिखा रही हूँ। देखिए ऊपर हमारा ड्राई हो गया है। फिर इसे हम क्या करेंगे कि इसे पलट लेंगे पलटे की मदद से। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से हमारा पलट गया है। इसे बनाना बहुत आसान है। फिर इसे आधा मिनट के लिए मैं इसे ढक कर रख दूँगी फ्रेंड्स। क्या होता है कि ढकने से ये होता है कि गैस भी हमारा कम लगता है, बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाता है। तो देखिए फिर मैं दिखा रही हूँ। तो दोनों तरफ़ से हमारा सीख के तैयार हो गया है। अब मैं पलटे पर उठा रही हूँ तभी आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट बना हुआ है। अगर इस तरह से आप बच्चों के लंच में बना कर देंगी फ्रेंड्स तो बच्चे तो लंच को पूरा फिनिश करके आने वाले हैं, उनको खाने में भी कोई दिक्कत नहीं होगी क्योंकि बहुत ही सॉफ्ट बन कर तैयार होता है। तो मैंने उसे निकाल लिया है, फिर उसी तरह से मैं पैन में मैं घी लगाऊँगी, बैटर को इस पर डाल दूँगी। तो देख सकते हैं कितना जल्दी बन के हमारा तैयार हो गया है। सुबह के टाइम में कितना भागा दौड़ी होता है हम लेडीज़ को। तो इसी तरह से हम फटाफट से अपने बच्चों के लिए लंच तैयार कर सकते हैं और बहुत हेल्दी बन के तैयार होता है। तो इसे भी मैं ढक दी हूँ आधा मिनट के लिए, फिर मैं दिखाती हूँ। तो फिर देखिए मैं इसे भी मैं पलट लूँगी फ्रेंड्स। बहुत झटपट बनने वाले नाश्ता है। आप चाहें तो सुबह के नाश्ता में भी बनाकर खा सकती हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, ये भी हमारा बनकर तैयार हो गया है। फिर इसी तरह से सारे बैटर को मैं बना लूँगी। आपको देखने से लग गया होगा कि कितना सॉफ्ट बनकर हमारा तैयार हो गया। तो लीजिए मैंने सारा बनाकर तैयार कर ली हूँ। मैं आपको दिखा रही हूँ। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और हेल्दी भी होता है।
तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन बटन भी दबा दीजिएगा जिससे मेरी आने वाली वीडियो आप तक पहले पहुंच सके। तो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। तो फिर मैं मिलती हूँ आपसे अगले न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू.